नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग बनाएँगे हरी मिर्ची का भरवा आचार। और ये आप चाहें तो बिना तेल के एक महीने तक खा सकते हैं और यदि आप तेल में इसको डुबो के रखेंगे तो लगभग साल भर भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और सर्दियों में हरी मिर्च अच्छी आती हैं, इस टाइम ये बहुत अच्छा मौका है जिससे हरी मिर्ची का अचार अपन बनाएँ। तो इसके लिए मैंने कुछ नहीं सर, पाव हरी मिर्ची ली है, ये मोटे वाली हैं जिसके अंदर आराम से भरा जा सकता है, ये तीखी नहीं होती है, इसलिए मैं इस, इसमें डालने के लिए लाल मिर्च थोड़ी ली है। और इसमें चार साबुत मसाले लिए हैं, वो याद रखें, राई या सरसों इसमें से ले सकते हैं, कोई भी एक चीज़ ले सकते हैं। मैंने ये तीन टेबल स्पून के आसपास ली हैं और ये सौंफ ली है एक टेबल स्पून के आसपास और जीरा लिया है एक टेबल स्पून के आसपास और मेथी दाना लिया है एक टेबल स्पून के आसपास लगभग। तो ये चारों अपन थोड़ा भून के या इनको ड्राई करके इसको इसको दरदरा पीसेंगे। बाकी सब जो हल्दी, अमचूर जो पिस, पिसे हुए हैं, लाल मिर्च एंड हींग और नमक डायरेक्ट यूज करेंगे। सिरका लगभग एक टेबल स्पून सिरका लिया है। तो ये पाव मिर्चों के हिसाब से मैंने तैयार किया है। मिर्चों को हमेशा साफ़ करके, गीले कपड़े से साफ़ करके ड्राई कर लें एकदम से, इसमें कोई नमी नहीं रहनी चाहिए। और दोस्तों इसके लिए सरसों का तेल भी लिया है जो अपन इसमें अचार में यूज करेंगे। सबसे पहले ये ऊपर का इसको जो नाकू है उसको हटा के एक तरफ इसके ऐसे चीरा लगा देंगे जिससे ये ओपन हो जाए और इसमें मसाला भरा जा सके, और कुछ नहीं करना है। और ये मैं पहले ही बता चुका हूँ आप लोगों को कि इसको ड्राई रखें, मतलब अच्छे से मिर्चों को धो के सुखा लें एक दो घंटे के लिए धूप में और ड्राई रखें, या कपड़े से साफ़ कर लें, पंखे के नीचे सुखा लें, जैसे भी करें, पर ये साफ़ होनी चाहिए, नमी ज़रा भी नहीं होनी चाहिए। ऐसे ही सारी मिर्चों को अपन कट कर लेते हैं। तो सभी को अपन ने चीरा लगा दिया है, अब तैयार है। अब अपन सबसे पहले अपन क्या करेंगे, जो साबुत मसाले मैं चार आपको बताए उनको थोड़ा हल्का ड्राई रोस्ट कर लेंगे। मेथी ले ली है, जीरा ले लिया है और सौंफ ले ली है और राई इसमें ले ली है। तो ये चार जो हैं, जो साबुत हैं, उनको थोड़ा सा एक मिनट के लिए एकदम स्लो गैस पे ड्राई कर लेते हैं। ये सिर्फ ये है कि नमी निकालने के लिए, आप चाहें तो इसको धूप में भी रख के कर सकते हैं। दो मिनट हो गई हैं इसमें और अब थोड़ी-थोड़ी मसालों की खुशबू आने लग गई है। इसका मतलब ये मसाले ड्राई हो चुके हैं, ये अपना तैयार है। अब गैस को बंद कर देते हैं अपन। अब इसको थोड़ा ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद में इसको मिक्सी के अंदर इसको दरदरा पीस लेंगे। उसके बाद में सारे मसाले डालेंगे। एक पैन इसमें डाल दिया है और गर्म कर लिया, जिससे मॉइस्चर इसका निकल गया है। इसमें दो तीन टेबल स्पून ये डाल देंगे, जितना अपने को मसाले मिलाने के लिए चाहिए अभी इतना ही चाहिए। तेल गर्म इसलिए करते हैं क्योंकि इससे इसका जो कड़वापन है सरसों के ऑयल का, वो कम हो जाता है। और मैं थोड़ा सा इसमें नमक डाल दूंगा, इससे भी कहते हैं कि इसका कड़वापन और कम हो जाता है। इसमें अपने जो ये मसाला दरदरा पीस लिया है इसको और इसमें डाल देते हैं। अपन ने ये तेल गरम किया था, इसमें ये जो हींग है अपनी, ये इसके अंदर डाल दें। और इसमें जो अब अपने दूसरे मसाले हैं, मिर्ची, मिर्ची इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि ये वाली हरी मिर्ची तीखी नहीं होती, तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। थोड़ा अमचूर पाउडर, दो चोटी के आसपास, हल्दी आधा चम्मच के आसपास, क्योंकि पाव ही मिर्च है, नमक लगभग दो चम्मच के आसपास, क्योंकि अचार में थोड़ा सा नमक ज़्यादा डलता है। तो सबसे पहले इसको मिक्स करने के बाद में इसके अंदर अपन ये जो सिरका है वो लगभग एक टेबल स्पून सिरका इसमें डाल देंगे। अब इसमें थोड़ा तेल डाल देते हैं और उसके साथ में फिर इसको मिलाएंगे। इस मसाले को एकदम अच्छे से मिक्स करना है इसको, क्योंकि यही मसाला अपन इस इन मिर्चों के अंदर डालेंगे। मसाला बन के तैयार है। अब इन मिर्चों को अपन क्या करेंगे, एक एक करके ऐसे करके इसमें ज़्यादा ना भरें। पहले मैंने एक दो बार ज़्यादा भर दिया तो उससे ज़्यादा से क्या है, ये फूलता है मसाला, राई और ये सब फूलते हैं तो उस टाइम ये फिर ओपन हो जाती है। तो कोशिश करें कि थोड़ा थोड़ा मसाला भरें। तो इसमें अपन ऐसे करके सारे में भर लेते हैं। ये दो से तीन दिन बाद में मतलब इनमें ये मसाला राई पूरी तरह से फूल जाएगी और ये एकदम से तैयार हो जाएंगी खाने के लिए तीन से चार दिन के बाद में। चाहें तो थोड़ा बहुत इनको धूप में रखें, अदरवाइज़ कोई प्रॉब्लम नहीं है, अंदर रखें। और यदि आपको थोड़े दिन के पंद्रह बीस दिन के लिए रखना है तो ऐसे ही बिना तेल के भी काम चल जाएगा। यदि आपको ज़्यादा टाइम के लिए रखना है तो इसमें इसको तीन दिन बाद में गर्म तेल करके ठंडा करके उसमें उससे इसको डुबो दें, सरसों का तेल यूज़ करें।
मिर्ची का, हरी मिर्ची का भरवा अचार बन के तैयार है। इसको आप तीन दिन के लिए जार में रख देंगे और तीन दिन बाद में जब इसमें मसाला ये राई है ये अपना फूलने लग जाएगी और मसाला इसमें तैयार होने लग जाएगा, तो तीन से चार दिन बाद आप खाना शुरू कर सकते हैं। यदि ये चैनल अच्छा लगता हो तो इससे जुड़े रहिए और इसे लाइक और शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you very much. अब इसको अपन जार में डाल देते हैं सारी मिर्चों को।